नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, विधायक वजाहत मिर्जा महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य हैं वजाहत मिर्जा। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि वजाहत मिर्जा के नाम से 25 लाख रुपए लेते हुए रवि भवन से, nagpur रवि भवन से दो लोगों को, दो आरोपी को ANTI CORRUPTION BUREAU ने अरेस्ट किया है। सूत्र बताते हैं कि 10 अप्रैल तक इन्हें कोर्ट से समय मिला है पूछताछ के लिए, ANTI CORRUPTION BUREAU से पूछताछ कर रही है। लेकिन एक बड़ा सवाल ये उठता है कि 27, 28 और 29 मार्च, इन तीन दिनों के लिए रवि भवन में वजाहत मिर्जा, विधायक वजाहत मिर्जा के नाम से कमरा बुक किया गया था, कॉटेज बुक किया गया था। और इसी तीन दिनों के बीच ये 25 लाख रुपए रिश्वत लेने को अंजाम दिया जाता है। ये बड़े इत्तेफाक की बात है कि 27, 28, 29 को बुक किया जाता है और ये सारी चीज़ों पे अंजाम दिया जाता है। ANTI CORRUPTION BUREAU इस पे कार्रवाई कर रही है। वजाहत मिर्जा से अभी तक एंटी करप्शन में, ANTI CORRUPTION BUREAU ने कोई अभी तक बयान नहीं लिया है, उनका कोई स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं किया गया है, जो सूत्रों से हमें जानकारी मिल रही है। तो सवाल ये उठता है कि विधायक वजाहत मिर्जा, इन पे किस तरीके की कार्रवाई की जाती है, ये इनमें इस 25 लाख रुपए की रिश्वत लेने मामले में इनका इन्वॉल्वमेंट कितना है, इस पे हम, हमारी नज़र बनी हुई है। दोस्तों, जैसा कि वजाहत मिर्जा nagpur में रहते हैं, nagpur में उनका घर है, बंगला है, सूत्र बताते हैं वहाँ उनका घर है। लेकिन इसके बावजूद ड्राइवर और बॉडीगार्ड को रहने के लिए रवि भवन में एक कॉटेज बुक किया गया था, ऐसा वजाहत मिर्जा खुद पिछले एपिसोड के टेलीफोनिक इंटरव्यू में उन्होंने हमें बताया था। अब सवाल ये उठता है कि वजाहत मिर्जा की बातों में कितनी सच्चाई है या नहीं है, ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है जो जांच के बाद ही निष्पन्न हो पाएगी कि क्या चीज़ें सच्चाई थी, क्या सच्चाई नहीं थी। लेकिन बीसीएन इस खबर को निष्पक्ष तरीके से आप तक लेकर आता रहेगा कि वजाहत मिर्जा अगर विधायक हैं तो उनके लिए संविधान अलग नहीं है, कानून अलग नहीं है, तो उनके ऊपर भी अगर उनका नाम लिप्त है इसमें तो कार्रवाई होनी चाहिए। इस पे हमारी नज़र बनी हुई है। अगले अपडेट, अपडेट के साथ हम जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।